नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
प्राइवेट सेक्टर में पचहत्तर प्रतिशत स्थानीय लोगों को मिलेगी नौकरी। राजधानी Ranchi में Jharkhand राज्य निजी क्षेत्र में स्थानीय उम्मीदवारों के नियोजन अधिनियम 2021 एवं नियोजन नियमावली 2022 विषय पर कार्यशाला का आयोजन हुआ। इस कार्यशाला में शिरकत करते हुए राज्य के श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता ने कहा है कि प्राइवेट सेक्टर में पचहत्तर प्रतिशत नौकरी स्थानीयों को देने की नीति का अब सख्ती से पालन होगा। इस मौके पर कई युवक युवतियां को श्रम मंत्री ने नियुक्ति पत्र भी सौंपा है। श्रम मंत्री ने कहा है कि स्थानीय लोगों को निजी क्षेत्र में रोजगार उपलब्ध कराना सरकार की प्राथमिकता है। इसी के तहत सरकार ने निजी क्षेत्र में उद्यमों में स्थानीय लोगों के लिए नियोजन अधिनियम 2021 एवं नियोजन नियमावली 2022 का प्रावधान किया है। इसका उद्देश्य Jharkhand के विकास में कदम ताल मिला रहे निजी क्षेत्र में स्थानीय लोगों की भागीदारी सुनिश्चित करना है। उन्होंने कहा है कि इसके क्रियान्वयन पर विशेष बल दिया जाना चाहिए ताकि अधिनियम के तहत अधिक से अधिक स्थानीय लोगों को रोजगार प्राप्त हो। Jharkhand में गुरुवार से सुबह की कनकनी से राहत मिलेगी। अगले तीन दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान में तीन से चार डिग्री तक की वृद्धि हो सकती है, लेकिन 15 जनवरी से Jharkhand में फिर से सर्द हवा ठिठुराएगी। सुबह का तापमान नीचे गिरेगा और ठंड बढ़ेगी। मौसम में यह बदलाव पश्चिमी विक्षोभ के कारण होगा। इसके प्रभाव से 14 जनवरी को राज्य के उत्तरी हिस्से में हल्के बादल भी छा सकते हैं। राज्य में सुबह के दौरान कनकनी अभी कायम है। पिछले 24 घंटे के दौरान सबसे सर्द खूंटी जिला रहा है। यहाँ का न्यूनतम तापमान राज्य में सबसे कम 4.8 डिग्री सेल्सियस रहा। बता दें, Ranchi स्थित कांके का न्यूनतम तापमान 1.5 डिग्री रहा। वहीं संथाल के देवघर में 5.7 डिग्री सेल्सियस और सिमडेगा में 6.1 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। केंद्रीय टीम ने Ranchi में किया सुखाड़ का आकलन। Jharkhand में सुखाड़ का आकलन करने पहुंची केंद्रीय टीम पिछले तीन दिनों से Jharkhand के दौरे पर है। इस दौरान टीम घूम घूम कर जमीनी हकीकत से रूबरू हो रही है। बता दें, Jharkhand के 22 जिलों के 226 प्रखंड को राज्य सरकार ने सुखाड़ क्षेत्र घोषित किया है। इन क्षेत्रों के किसानों को राज्य सरकार पैंतीस सौ रुपये प्रति किसान सहायता राशि उपलब्ध भी करा रही है। वहीं भारत सरकार से बानवे सौ पचास करोड़ रुपए की सहायता राशि की मांग राज्य सरकार ने की है। वहीं राज्य में सुखाड़ का आकलन करने के लिए केंद्र की उच्च स्तरीय टीम इन दिनों Jharkhand में है। भारत सरकार के संयुक्त सचिव एस के नेतृत्व में पहुंची उच्च स्तरीय टीम ने बुधवार को Ranchi के सूखाग्रस्त घोषित प्रखंड चान्हो का दौरा किया और सुखाड़ की वजह से उभरे हालात का जमीनी आकलन किया। चाईबासा में सर्च ऑपरेशन के दौरान छह जवान घायल। Jharkhand के चाईबासा जिले में नक्सलियों के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान के दौरान हुए आईडी विस्फोट में सीआरपीएफ के छह जवान घायल हो गए हैं। घायल सीआरपीएफ जवानों को एयरलिफ्ट कर Ranchi लाया गया।
सभी को बेहतर इलाज के लिए Ranchi के मेडिका अस्पताल में भर्ती कराया गया है। दरअसल Jharkhand के चाईबासा जिले में नक्सलियों के खिलाफ कई दिनों से सुरक्षा बल अभियान चला रहे हैं। अभियान के दौरान ही सीआरपीएफ और जिला के जवान टोटो थाना क्षेत्र के सर्जन बुरू में सर्च ऑपरेशन चला रहे थे। इसी दौरान नक्सलियों के द्वारा लगाया गया आईडी में ब्लास्ट हो गया। ब्लास्ट की चपेट में आने से सीआरपीएफ के छह जवान जख्मी हो गए हैं। तुरंत मामले की जानकारी पुलिस मुख्यालय को दी गई, जिसके बाद आनन फानन में चौपर भेजकर सभी घायल जवानों को एयरलिफ्ट किया गया। उड़ीसा के कटक में हॉकी वर्ल्ड कप 2023 का उद्घाटन। उड़ीसा में मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने हॉकी वर्ल्ड कप 2023 का कटक में आगाज किया है। कटक में स्थित बारामती स्टेडियम में आयोजित उद्घाटन समारोह में केंद्रीय मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर भी शामिल हुए। इससे पहले हॉकी वर्ल्ड कप की उड़ीसा के सुंदरगढ़ जिला की यात्रा शुरू हुई, जो रात के 11 बजे खत्म हुई। इसी समय हॉकी वर्ल्ड कप 2023 की चमचमाती ट्रॉफी विश्व के सबसे बड़े hockey stadium Birsa Munda hockey stadium पहुंचेगी। बता दें, उड़ीसा के राउरकेला व भुवनेश्वर में 13 से 29 जनवरी तक आयोजित होने वाले FIH world cup hockey 2023 की ट्रॉफी की यात्रा शुरू होने के बाद तेरह राज्यों से होकर उड़ीसा के अलग अलग जिलों में पहुंची। सुंदरगढ़ जिले के राउरकेला में यह हॉकी ट्रॉफी गुरुवार को पहुंच रही है। ट्रॉफी की यात्रा सुबह सात बजकर तीस मिनट पर वेद व्यास मंदिर में आरती के बाद शुरू हुई। इसके बाद सुबह से रात तक ट्रॉफी का उनचालीस जगहों पर स्वागत किया गया। Jharkhand सरकार बजट में अंडा, पेंशन व मातृत्व हक को दे प्राथमिकता। भोजन का अधिकार अधिनियम Jharkhand ने प्रदेश की हेमंत सोरेन सरकार से मांग की है कि वह वर्ष 2023-24 के बजट में अंडा, मातृत्व हक, पेंशन और राशन को प्राथमिकता दे। बुधवार को राजधानी Ranchi में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस संस्था ने कहा है कि Jharkhand में कुपोषण की खतरनाक स्थिति को दूर करने के लिए यह जरूरी है। भोजन का अभियान Jharkhand ने कहा है कि राज्य से कुपोषण को खत्म करने के लिए सरकार को मध्याह्न भोजन और आंगनबाड़ी केंद्र में हर दिन बच्चों को अंडा देना चाहिए। संस्था की ओर से कहा गया है कि सरकारी स्कूलों में सप्ताह में पाँच अंडे और आंगनबाड़ी केंद्र में सप्ताह में छः अंडे देने का वादा Jharkhand की हेमंत सोरेन की सरकार ने बार बार किया, लेकिन आज तक उन वादों को पूरा नहीं किया है। प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद भोजन का अधिकार अधिनियम Jharkhand ने एक प्रेस विज्ञप्ति जारी की, जिसमें कहा है कि अभी स्कूलों में एक सप्ताह में बच्चों को दो अंडे मिलते हैं। छः साल से कम उम्र के बच्चों को एक भी अंडा अभी नहीं मिल रहा है। वंदे भारत ट्रेन पर पथराव 19 जनवरी को पीएम दिखाने वाले हैं हरी झंडी। 19 जनवरी को पीएम मोदी वंदे भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाने वाले हैं, लेकिन उद्घाटन से पहले ही ट्रेन पर पथराव हो गया है। बता दें, विशाखापट्टनम में वंदे भारत ट्रेन पर पथराव की घटना सामने आई है। हादसा मेंटेनेंस के दौरान हुआ। पथराव में विशाखापट्टनम के कंचरापलेम के पास वंदे भारत एक्सप्रेस के एक कोच का शीशा क्षतिग्रस्त हो गया।
डा आर एस ने घटना को लेकर कहा है कि आगे की जांच चल रही है। गौरतलब है कि पीएम मोदी 19 जनवरी को सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन से इस ट्रेन को रवाना करने वाले थे। ढुल्लू महतो की पत्नी ने कहा, मेरे पति को जेल में जान का खतरा। धनबाद के बाघमारा के विधायक ढुल्लू महतो की पत्नी सावित्री देवी ने गंभीर आरोप लगाते हुए कहा है कि धनबाद मंडल कारा में बंद उनके पति को जान का खतरा है। उन्हें कोलाइटिस की गंभीर बीमारी है। इलाज के लिए बाहर जाने वाले थे, लेकिन कानून का सामना करते हुए स्थानीय कोर्ट में सरेंडर किया, लेकिन जेल में उनका उपचार नहीं हो रहा है। सावित्री देवी ने कहा है कि उनके पति ढुलू महतो Hemant सरकार के टारगेट में हैं। पिछले अढ़ाई वर्षों के दौरान सरकार के इशारे पर स्थानीय पुलिस प्रशासन द्वारा बाघमारा विधायक के खिलाफ दर्जनों मुकदमा किया गया। जामताड़ा से सात साइबर ठग गिरफ्तार। जामताड़ा साइबर थाना की पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने एक ग्राम प्रधान, एक सीएसपी संचालक, तीन सगे भाई समेत कुल सात साइबर ठगों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार ठगों के पास से 20 मोबाइल फोन, इकतीस सिम कार्ड, उन्नीस एटीएम कार्ड, एक चेक पासबुक, एक चेकबुक, चार आधार कार्ड, तीन पैन कार्ड, नगद के पचासी हज़ार रुपये, पाँच बाइक और एक कंप्यूटर बरामद किया गया। गिरफ्तार सभी साइबर ठगों को जेल भेज दिया गया है। बता दें, एसपी मनोज ने बुधवार को साइबर थाना में पत्रकारों से बात करते हुए बताया कि सूचना मिली थी कि कर्माटांड थाना क्षेत्र के सिंधजोरी, अलगचुआ और नवाडी गांव में फर्जी बैंक अधिकारी बनकर लोगों को साइबर ठगी का अंजाम दे रहा है। रामगढ़ उपचुनाव पर कांग्रेस का मंथन। Jharkhand कांग्रेस के पॉलिटिक्स अफेयर कमेटी की बैठक बुधवार को रामगढ़ के रांची रोड स्थित जिम खाना क्लब में हुई। बैठक में कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी और राष्ट्रीय महासचिव अविनाश पांडे शामिल हुए। रामगढ़ जिमखाना क्लब में पॉलिटिक्स अफेयर कमेटी की बैठक शुरू हुई। इस बैठक में Jharkhand की वर्तमान राजनीति परिप्रेक्ष्य को लेकर चर्चा की गई। कई महत्वपूर्ण मुद्दों पर चर्चा किया गया तथा बैठक में कई महत्वपूर्ण निर्णय भी लिए गए। बिहार का फर्जी पुलिस वाला बनकर कोडरमा में कर रहे थे वसूली। कोडरमा जिला अंतर्गत डोमचांच थाना क्षेत्र के कुसहाना के पास खुद को बिहार के रजौली थाना का प्रभारी और पुलिस स्टाफ बताकर वाहन चालकों से वसूली किए जाने का मामला सामने आया है। पुलिस ने सूचना के आधार पर वसूली करते तीन लोगों को गिरफ्तार किया, जबकि दो आरोपी भागने में सफल रहे। पुलिस ने आरोपियों के पास से वाहन चालकों से वसूला गया पैसा, दो मोबाइल और वसूली के कार्य में प्रयोग की जाने वाली स्कॉर्पियो को जब्त किया गया। पुलिस ने बुधवार को पकड़े गए तीनों आरोपियों को पूछताछ के बाद जेल भेज दिया है।
गुमला में हाथियों का उत्पात जारी। गुमला जिले में हाथियों का आतंक है। दो ग्रामीणों को हाथियों ने कुचलकर मार डाला है। गुमला थाना के घटगावा में सिटुआ गोप और घाघरा थाना के तेंदार में बंधनी को हाथियों ने मार डाला। दो दर्जन से अधिक गांवों में हाथी उत्पात मचाए हुए हैं। पचास से अधिक घरों को तोड़ दिया है, दीवार भी ध्वस्त किया है, दरवाजा को भी पैर से मार तोड़ा है। बता दें, घर में रखे धान को खाने के बाद बर्बाद कर दिया, खेत में लगे फसल भी रौंद डाला। अभी भी हाथी घटगावा के जंगल के तेंदार के जंगल के समीप ही हैं। एक दर्जन गांव के लोग रतजागा कर रहे हैं। हालांकि वन विभाग हाथियों के झुंड को सुरक्षित जंगल में भगाने में लगा हुआ है। भारतीय महिला हॉकी टीम में Jharkhand की चार खिलाड़ी 14 से 30 जनवरी 2023 तक केप टाउन दक्षिण अफ्रीका में ट्रेनिंग और टेस्ट मैच खेलने के लिए जा रही भारतीय महिला हॉकी टीम में Jharkhand राज्य की चार महिला हॉकी खिलाड़ी निकी प्रधान, सलीमा टेटे, संगीता कुमारी और ब्यूटी डुगडुग भी शामिल हैं। इस दौरान के लिए भारतीय महिला हॉकी टीम 13 जनवरी को दक्षिण अफ्रीका रवाना होगी और वहां दक्षिण अफ्रीका से चार मैच और नीदरलैंड के साथ तीन मैच खेलेंगी। बता दें कि दक्षिण अफ्रीका दौरे पर भारतीय महिला हॉकी टीम 13 जनवरी को रवाना होगी। पांच पुलिसकर्मियों की हत्या करने के मामले में एनआईए ने की छापेमारी। राउरकेला खरसावां कुकडुहाट बाजार में पांच पुलिसकर्मियों की हत्या कर हथियार व कारतूस लूटने के मामले की जांच कर रही एनआईए ने बुधवार को तीन राज्यों के सात ठिकानों पर एक साथ छापेमारी की। यह छापेमारी घटना को अंजाम देने वाले माओवादी, उनके सहयोगियों और संदिग्धों से संबंधित सरायकेला खरसावां जिले में चार ठिकानों के अलावा Ranchi जिले, बिहार के मुंगेर जिले और पश्चिम बंगाल के पुरुलिया के एक ठिकाने पर हुई है। छापेमारी में एनआईए को घटना से संबंधित डिजिटल उपकरण और आपत्तिजनक दस्तावेज मिले हैं। चतरा से टीएसपीसी का एरिया कमांडर गिरफ्तार। Jharkhand की चतरा जिला पुलिस ने टीएसपीसी के एरिया कमांडर को गिरफ्तार किया है। आरोपी टीएसपीसी के एरिया कमांडर जीतन भूइयां उर्फ जीतन भारती उर्फ जीतन मांझी, पिता स्वर्गीय झरी भूइयां, छोटकी नगद, मेदिनीनगर पलामू का रहने वाला है। सिमरिया एसडीपीओ अशोक प्रियदर्शनी ने बताया है कि 6 जनवरी को कुंदा थाना क्षेत्र के अनगड़ा जंगल में पुलिस और टीएसपीसी उग्रवादियों के साथ मुठभेड़ में हुई थी। इसके बाद पुलिस अधीक्षक राकेश रंजन के निर्देश पर एक विशेष टीम का गठन किया गया है। जमीन विवाद की वजह से नहीं शुरू हो पा रही Jharkhand की कोल माइंस। भारत सरकार के कोयला सचिव अमृत लाल मीणा Jharkhand के दौरे पर पहुंचे हैं। इस दौरान उन्होंने राज्य में कई कोल ब्लॉक के अब तक शुरू नहीं होने के मामले में Jharkhand के मुख्य सचिव के साथ वार्ता की। जमीन विवाद की वजह से Jharkhand के कई कोल ब्लॉक शुरू नहीं हो पा रहे हैं। ऐसे में Jharkhand दौरे पर आए भारत सरकार के कोयला सचिव अमृत लाल मीणा ने बुधवार को Jharkhand मंत्रालय में मुख्य सचिव सुखदेव सिंह के साथ बैठक की। करीब अढ़ाई घंटे तक चली इस बैठक में खान सचिव के अलावे सीसीएल और बीसीसीएल के अधिकारी भी मौजूद थे।
Ranchi में सड़क सुरक्षा सप्ताह शुरू। बढ़ती सड़क दुर्घटनाओं के मद्देनजर 11 से 17 जनवरी तक सड़क सुरक्षा सप्ताह का आयोजन किया जा रहा है। बुधवार को सड़क सुरक्षा के प्रति लोगों को जागरूक करने के लिए सभी जिलों में जागरूकता रथ रवाना किया गया। बता दें, Ranchi जिले सभी जिले के डीसी ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया है। सभी जिलों में स्कूली विद्यार्थियों ने प्रभात फेरी भी निकाली। यह जागरूकता रथ सड़क सुरक्षा सप्ताह के दौरान लोगों को सुरक्षित सड़क उपयोगकर्ता बनने के बारे में जागरूक करेगा। जागरूकता रथ के माध्यम से आम जनता एवं वाहन चालकों को यातायात नियमों का पालन करने एवं सुरक्षित रूप से वाहन चलाने और सफर करने के प्रति जागरूक किया जा रहा है। वकीलों का आंदोलन जारी, नहीं कर रहे न्यायिक कार्य। कोर्ट फीस में कमी लाने समेत अन्य मांगों को लेकर राज्य के वकीलों का आंदोलन बुधवार को भी जारी रहा। बार काउंसिल ने शुक्रवार तक न्यायिक कार्य नहीं करने का निर्णय लिया है। वहीं बुधवार को कई गैर सरकारी वकील कोर्ट पहुंचे। इस पर बार काउंसिल ने न्यायिक कार्य करने वाले वकीलों के नाम सभी जिला बार संघों से मांग कर कार्रवाई करने की तैयारी में जुट गया है। उधर Jharkhand high court advocate association ने बुधवार को कार्यकारिणी की बैठक की। इसमें कहा गया है कि बार काउंसिल के न्यायिक कार्य नहीं करने और सरकार का रुख भी लचीला न होने से वकीलों को परेशानी हो रही है। एक सौ करोड़ वसूली के लिए बिजली विभाग का चलेगा अभियान। जनवरी माह के अंत तक Jharkhand बिजली वितरण निगम लिमिटेड सौ करोड़ रुपए के राजस्व वसूली के लिए अभियान चलाएगा। इसको लेकर Ranchi विद्युत एरिया बोर्ड के महाप्रबंधक पीके श्रीवास्तव ने विद्युत प्रमंडल स्तर पर लक्ष्य निर्धारित कर बिजली बिल के रूप में राजस्व वसूली का निर्णय लिया है। इसके अलावा सभी डिवीजनों के विद्युत कार्यपालक अभियंताओं को सभी श्रेणी के उपभोक्ताओं को बिल ससमय उपलब्ध करवाने, बकायेदार उपभोक्ताओं से राजस्व वसूली गैंग के माध्यम से राजस्व प्राप्त करने, जिन उपभोक्ताओं ने किस्तों में भी बकाया बिजली बिल की राशि जमा नहीं की है उनका लाइन काटने, औद्योगिक व बड़े बकायेदारों से शत प्रतिशत बिजली बिल की राशि लेने, सरकारी उपभोक्ताओं से भी व्यक्तिगत रूप से संपर्क कर बिल की राशि वसूली सहित ग्रामीण क्षेत्रों में भी पंचायत स्तर पर राजस्व वसूली की बात कही है। शिक्षकों के लिए विद्यालय में शाम चार बजे तक रहने की बाध्यता खत्म। जमशेदपुर समेत राज्य भर के प्राथमिक विद्यालयों में दोपहर तीन बजे के बाद कोई भी शिक्षक नहीं रुकेगा, ऐसा राज्य के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव ने शिक्षकों के एक प्रतिनिधिमंडल का आश्वासन किया है। साथ ही विभाग में उपस्थित राज्य भर के जिला शिक्षा पदाधिकारी और जिला शिक्षा अधीक्षक को अपने इस निर्देश से अवगत करा दिया गया। शिक्षा सचिव ने राज्य भर में बीएलओ का कार्य कर रहे शिक्षकों को भी इससे अलग करने की बात कही है। हालांकि अभी इस संबंध में आधिकारिक पुष्टि नहीं हो सकी है। यह जानकारी Jharkhand प्राथमिक शिक्षक संघ ने दी है। धन्यवाद।